विदीसा जिले में आज दोफर एक अजीब मामला सामने आया है जहाँ एक परिवार जिसमें महिला, पूरुस और बच्चे भी शामिल है अपने साथ गरस्ती का सामान खाना बनाने के ओने विछाने का सामान सहीट कलेक्टेट काले पहुच गए जहां उन्होंने अपनी गरस्ती का सामान जमाया पिडित परिवार ने बताया कि वह गंजबासुता छेतर की राम सेमरी के निवासी है परिवार की मुख्या की हिरा भाई ने बताया कि पांच जून को उनके पती गुलाप सी और टेज सींग और उनके अनसाथियों गंभी दिखाती और तो साइद अपने पिता के नहीं होती उन्होंने यह बदाया कि तेज सिंग पर पहले भी 302 का मामरा दर्ज है छोटे मोटे कई अभी वर्तमान में वह फरार चल रहा है उन्होंने गंजबासोदा कोटवाली पुलिस पर भी गंबीर आरूप लगाएं गंजबास आरूप लगाएं के विरुदे कराई जाएगी आमे आपना ता इरवाई माँ आज राजेश झाहिए यह न्होंने क्या हूंने का रहा है आजिए यह झाहिए इन दे रहा है मार रहा है राम चरन सौनू मलखान अमोल सींग राजेश रगबीर आरूआ रहती और सेमरी पुल कि अज़े से मिन रहने जिरा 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 जिर कर दो किया कर भागे हैं इस मिया नाम है हरियुमलोदी ती बाह से आयो ग्रहम सेम्री किस संस्य अहुले पर यहा लडाई ज़ो आख क्शाप क्या हुए लडाई हो इस त्रेस्ट सभी सब्सेश्टें क्या है कि भी पापा खुतम कर दिया है इस ने किया है पहले एक बार बार मार दिया था नाखचू पैसे मजदूरी करो हमारी पैसे देते लें यह नहीं करी तो फिर भुट लड़ाई एगड़ात रहता है और पहल सा ही बोतो 302 मुझलिम है को एक बार मार दर केस बाप पहल से ही चल रहा हुआ जो जो दूसरों कर दा लापता है अ बार मैं पहल था कर दो हैं तो आफ दो लेड़ा इसाथ है कि आहां कीती सिकायत की तो रहें जुख अब कर आए और रहें नहीं नहीं तारह सहाफेंता कर एंगर आफ तो सुनवाई नियू रही उनके चक्र में लें लागा है तो करी कि दो दीना गड़ा हैं तो जनवादी हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले